13.2.2 वस्तु की विभिन इस्थितियों में गोली दर्पंड के किरन आरेक रे डायग्राम्स क्रिया कलाप 4 में किये गए अपने अवलोकनों के अधार पर परावर्तन के नियमों का उप्योग कर किरन आरेक द्वारा प्रतिबिम बनाने का प्रयास करें अ अफ्तल दर्पंड के किरन आरेक पहला जब वस्तु अनन्त पर हो दूसरा जब वस्तु सी के पीछे हो तीसरा जब वस्तु सी पर हो चौथा जब वस्तु एफ व सी के बीच हो पाचवा जब वस्तु एफ पर हो छटवा जब वस्तु एफ व दर्पंड के पीछ हो ब उत्तल दर्पन द्वारा बनने वाले प्रतिविम के किरनारेक उत्तल दर्पन द्वारा बनने प्रतिविम का अध्यन करने के लिए हम वस्तु की दो इस्तितियों के बारे में विचार करेंगे पहली इस्तिती में वस्तु अनंत दूरी पर है तथा दूसरी इस्तिती में वस्तू दर्पन से एक निश्चित दूरी पर है चित्र बारा के अनुसार उत्तल दर्पन द्वारा बन रहे प्रतिविम की प्रकृती इस्तिती में तथा आपेक्षित साइस को सार्णी दो में भरे अ जब वस्तू अनंत पर हो 2. जब वस्तु उत्तल दर्पन से एक निश्चित दूरी पर हो 2. अवतल दर्पन में परावर्तित किर्ने वास्तविक रूप से मिलती है जबकि उत्तल दर्पन में परावर्तित किर्ने किसी बिंदू से आती हुई प्रतीत होती है या आभासी रूप से मिलती हुई प्रतीत होती है आभासी प्रतिविम की स्थिती प्रकाश की किरण आरेखों में परावर्तित किर्णों को पीछे बढ़ा कर ग्यात की जाती है केड़नों के इस आभासी भाग को बिंदुवत रेखाओं द्वारा प्रदर्शित किया जाता है क्या आपने यह नोट किया कि वास्त्विक प्रतिविम सदैव उल्टा बनता है और आभासी प्रतिविम सदैव सीधा बनता है प्रश्न बताईए कि आप समतल, अवतल तथा उत्तल दरपणों की पहचान सपर्श करके वा प्रतिविम देखकर किस प्रकार कर सकते हैं